नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप कॉइन्स बेचना चाहते हो तो आज हमारे पास एक ऐसे व्यक्ति के मैसेजेस या कमेंट आए थे, उसने हमारे वीडियो पे कमेंट किया है और हमारे इंस्टाग्राम आईडी true event YT पे मैसेज किया है और दावा कर रहा है कि हमारा कॉइन्स सेल हो गया। अब वो कौन सा कॉइन्स है दोस्तों, हो सकता है वो कॉइन्स आपके पास है। उन्होंने बताया कि हमारा कॉइन्स सेल हो गया है, इसीलिए हम उनसे अभी कांटेक्ट करेंगे और आपके सामने ही जानेंगे कि उनका कॉइन्स किस प्रकार सेल हुआ। दोस्तों दावा किया जाता है कि एक पाँच रुपए का कॉइन्स है, आपको नजर आ रहा है मेरे हाथ में ये पाँच रुपए का कॉइन्स। इस साइड से देखते हैं तो फोटो लगा है mata vaishno devi का। mata vaishno devi का कॉइन्स जो श्राइन बोर्ड के द्वारा प्रचलित किया गया था, माता श्री mata vaishno devi shrine board. तो ये कॉइन्स इनका सेल हुआ है। अब कितने प्राइस में हुआ और क्या इनका शेड्यूल था तो हम उन्हीं से जानेंगे। दोस्तों कल के वीडियो के अंदर कमेंट्स आए थे और इंस्टाग्राम पे उसने बार-बार मैसेजेस कर रखे थे, तो मैंने सोचा चलो इनसे संपर्क करते हैं। मैंने वहां से उनके नंबर लिए और अभी उनसे बात करेंगे कि उनका कॉइन्स किस प्रकार सेल हुआ है। तो दोस्तों मैं अभी उनके पास कॉल कर रहा हूं। अगर आपके पास भी mata vaishno devi वाला कॉइन्स है तो आप भी सेल कर सकते हो। तो दोस्तों आप सेल करना ही चाहते हो तो आज का वीडियो बिल्कुल देख लेना, क्योंकि आपको उसके नंबर भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों अभी कॉल कर रहा हूं। हेलो जी, नमस्कार सर।
हेलो, क्या?
नमस्कार भैया।
हाँ जी नमस्कार भैया।
जी, आप कौन बोल बात कर रहे हो?
सर रवि।
रवि जी, मैं true event से रोहित बात कर रहा हूँ।
हाँ जी। True event YouTube channel से, old coin वाला।
जी, यूट्यूब चैनल से। जी
हाँ हाँ सर जी, बताइए बताइए। मैंने आपको वो इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था।
जी जी, आपके कमेंट्स भी आ रखे थे और मैसेजेस भी आ रखे थे।
हाँ।
तो मैंने जहां तक आपने मैसेज में मैंने जहां तक पढ़ा है तो मेरे को यही समझ में आया कि आपका coin sell हो गया।
हाँ, मेरा mata vaishno devi वाला सिक्का था।
अच्छा अच्छा
तीन तीन सिक्के थे।
अच्छा, कि, कितने सिक्के थे mata vaishno devi वाले?
तीन सिक्के थे।
तीन सिक्के थे जी।
तीनों बिके।
अच्छा, तीनों सिक्के बिक गए।
हाँ।
अच्छा अच्छा, तो क्या मतलब प्राइस मिला आपको?
मेरे को एक का तो बहत्तर हजार रुपया।
अच्छा, बहत्तर हजार रुपये।
हाँ, दो का सोलह सोलह हजार रुपया।
सोलह सोलह हजार दो सिक्कों के, मतलब आपके पास कुल मिला के तीन सिक्के थे, तो आपने तो एक का बहत्तर हजार और दो का सोलह सोलह हजार।
हाँ।
तो क्या उनका प्रोसेस mata vaishno devi वाला जो कौन सा कॉइन्स था?
mata vaishno devi वाला कॉइन्स था पांच रुपए का।
अच्छा, मतलब वो कौन सा था, तो किस समय का था या उसका कुछ डिटेल्स वगैरह?
सर उन्नीस सौ सत्तावन के थे तीनों ही।
अच्छा, उन्नीस सौ सत्तावन का।
हाँ।
अच्छा, उन्नीस सौ सत्तावन के आपके पास वो तीन कॉइन्स थे।
तीन थे कॉइन्स उन्नीस सौ सत्तावन के।
जी जी जी।
तो उनमें से क्या है सर, दो सिक्के तो थे मेरे छह छह ग्राम के।
अच्छा, कितने? छः ग्राम के?
हाँ, जो mata vaishno devi वाला सिक्का होता है उसका वजन छह ग्राम ही होता है।
जी। अच्छा अच्छा, हाँ हाँ, वो तो पता है मुझे भी।
हाँ, और एक सिक्का था ना वो नौ ग्राम का था।
अच्छा, मतलब दो सिक्के तो आपके छः छः ग्राम के थे और एक सिक्का जो नौ ग्राम का था, तो ये भी पाँच ही रुपए वाला था।
हाँ। हाँ। ये भी पाँच रुपए का ही था।
तो इसका ये क्या कारण था कि ये जो अलग सिक्के थे वो छः ग्राम के थे और ये नौ ग्राम का क्यों?
सर ये जो मैं नौ ग्राम का बता रहा हूँ ना आपको, ये एक साइड से थोड़ा उभरा हुआ था,
जी जी। अच्छा अच्छा।
मोटा था।
अच्छा, मतलब एक साइड से जो आधा भाग है उसका कुछ वो बनाने के अंदर रिप्रिंटिंग कुछ गलती हुआ होगा।
हाँ सर, गलती हुआ होगा।
अच्छा अच्छा।
वो सर उसका व्यास भी था वो चौबीस मिलीमीटर का था।
अच्छा, मतलब जो आपने नौ ग्राम वाला बताया उसका?
हाँ, सामान्य सामान्य से एक ज्यादा था।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो सामान्य तो तेईस सेंटीमीटर के मिलीमीटर के होते हैं ना।
हाँ हाँ। क्या?
सामान्य तो तेईस मिलीमीटर के होते हैं ना राउंड उनका व्यास।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। तो आपका कित कौन से उन्नीस सौ सत्तावन वाला था?
वो मेरा चौबीस का था, थोड़ा बड़ा था।
उन्नीस सौ सत्तावन के थे ना?
हाँ।
जी। तो किस प्रकार बिके आपके? ये जो आपने बताया नौ ग्राम वाला तो आपका बहत्तर हजार में ये बिका था और ये छह ग्राम वाले सोलह सोलह हजार में।
हाँ। हाँ, दो थे छह ग्राम वाले सोलह सोलह हजार में, वो तो उन्नीस सौ सत्तावन के थे और उसमें कुछ भी मेरे को तो पता नहीं था, उसने तो इतना ही बताया था।
अच्छा अच्छा। तो आप बात कहाँ से कर रहे हो?
दिल्ली।
दिल्ली से।
हाँ।
तो आपने किसी बाहर से कांटेक्ट किया या किस किस प्रकार से वो आपके कॉइन से मतलब आपका कांटेक्ट किस प्रकार हुआ?
सर एक मेरे मित्र ने मेरे को एक मैसेज भेजा था, एक वीडियो क्लिप था, उसमें एक बायर के नंबर दिए हुए थे और वो बोल रहा था स्पेशली mata vaishno devi वाले मैं सिक्के खरीद रहा हूँ, वो भी उन्नीस सौ सत्तावन वाले और उन्नीस सौ अट्ठावन वाले।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा अच्छा।
तो मेरे पास कलेक्शन में मैंने देखा तो मेरे पास ये थे तीन सिक्के थे उन्नीस सौ सत्तावन के।
अच्छा अच्छा।
तो उसमें एक तो थोड़ा मोटा था और दो नॉर्मली थे।
अच्छा।
तो मैंने उसको कॉल किया, मेरे पास है, तो उसने कहा एक बार तो आप फोटो भेज दीजिए।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। जी जी। जी।
तो मैंने फोटो भेजा तो उसने पूछा कि ये एक सिक्का थोड़ा बड़ा है या मोटा है, ये इसकी जानकारी में अलग से दो।
अच्छा अच्छा।
तो मैंने कहा ये थोड़ा मेरे को मोटा लग रहा है, बड़ा भी लग रहा है उस सिक्के से, दूसरे सिक्के से।
जी जी जी।
तो उसने कहा एक बार आप वेट इनका जो है वजन है वो हमें बता दो।
जी। जी जी जी।
तो मैंने दुकान से जाके उसको वजन किया और उसे बता दिया कि नौ ग्राम है।
अच्छा अच्छा। अच्छा तो अच्छा।
तो उसने कहा नौ ग्राम तीन ग्राम ज्यादा है सामान्य से।
हाँ हाँ।
तभी मैंने उसने मेरे को बताया कि जो सामान्य सिक्के होते हैं वो छह ग्राम के होते हैं और उनका व्यास होता है वो तेईस मिलीमीटर होता है।
जी जी जी।
तो मेरे को उसी से पता चला, तो मैंने व्यास भी उसको नापा, तो वो भी मेरा चौबीस मिलीमीटर का था।
जी। अच्छा अच्छा।
तो फिर वो आ गया तीन दिन के बाद, मैंने उसको एड्रेस मेरा दे दिया था।
अच्छा, बाहर कहाँ का था?
दिल्ली का ही बता रहा था।
अच्छा, दिल्ली का है। तो आपसे मतलब जो आपने बात हुआ, रजिस्ट्रेशन कोई फॉर्म वगैरह ऐसा कुछ कोई शेड्यूल था?
नहीं, शेड्यूल ऐसा नहीं था।
अच्छा।
एक कंपनी का कुछ वो चार्ज बता रहा था चार सौ निन्यानवे रुपये।
अच्छा, चार सौ निन्यानवे रुपये कंपनी का चार्ज बता रहा था।
हाँ।
अच्छा अच्छा।
तो वो मैंने एक दुकान से जाके उसको भिजवा दिया, उसने नंबर दिए थे ना।
अच्छा अच्छा। अच्छा, मतलब चार सौ निन्यानवे रुपये तो पहले करना ही होगा।
वो कर दिया था मैंने तो।
जी जी भैया।
और उसके बाद बिक गया।
अच्छा, मतलब वो आए और घर आके आपको पैसे दे के चले गए।
वो घर नहीं, मेरे से दो किलोमीटर दूर था हमारा बाजार।
अच्छा अच्छा।
वहाँ पे आ गया और उसने कॉल किया कि मैं यहाँ पे हूँ।
अच्छा, फिर वो लेके चले गए।
हाँ।
जी, तो मतलब भैया मैं एक बात बताना चाहता हूँ, मैं थोड़ा सा एक वीडियो शूट कर रहा हूँ अभी।
हाँ।
तो आपको ये बता रहा हूँ कि कहीं गलत कुछ नहीं होना चाहिए, हमारे लोगों के साथ में फ्रॉड नहीं होना चाहिए।
सर फ्रॉड किस बात का?
नहीं, मतलब जो आपने मतलब आपका रियलिटी में बिका है कि नहीं?
हाँ, रियलिटी में बिका है। वैसे मैंने आपकी काफी वीडियो देख रखी है।
तो जी जी, आपने जिसका जिससे बात हुआ था, जिस बायर से, उसके नंबर हमें प्रोवाइड करवा सकते हो?
हाँ सर, करवा दूंगा।
जी, तो आप हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज डाल देना, वो नंबर हम एक बार उनसे कांटेक्ट कर लेंगे।
हाँ हाँ, मैं डाल दूंगा सर, अभी पाँच मिनट के बाद डाल दूंगा।
और भैया फाइनली बिक गया आपका कॉइन्स, फाइनली बिक गया ना?
हाँ, बिक गया सर। एक तो बिका बहत्तर हजार में, दो बिके सोलह सोलह हजार में।
चलो चलो चलो, धन्यवाद।
हाँ, और तीनों ही पाँच पाँच रुपए के थे।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो दोस्तों आपने सुना है पाँच रुपए का mata vaishno devi वाला coin sell हुआ है। दोस्तों आपने काफी जगह देखा होगा कि कॉइन्स वगैरह सेल नहीं होते। आपके पास में भी mata vaishno devi वाला कॉइन्स है, लेकिन सेल अभी तक नहीं हुआ है। सेल होने का इसका मुख्य कारण था जो सिंपली सिक्का हमारे पास होता है, जैसे कि ये सिक्का, इसका छह ग्राम का वजन और इसका जो है तेईस एम एम जो मिलीमीटर होता है वो इनका व्यास राउंड होता है। और उन्नीस सौ सत्तावन का ये सिक्का था, हमारे पास अभी ये सिक्का जो है वो दो हज़ार बारह वाला है। तो उनके वो दो सिक्के तो बिके थे सोलह सोलह हजार में, और एक खास सिक्का था जो जिसका वजन था नौ ग्राम। अब वो नौ ग्राम क्यों हुआ? क्योंकि हर एक कॉइन्स का छह ग्राम ही होता है, लेकिन उन्होंने बताया है इधर से जो है थोड़ा उभरा हुआ था, यानी कि एक साइड से कुछ बनाने के समय में मिस्टेक हुआ होगा तो वो था। और इसका जो है मिनी मिलीमीटर होता है या व्यास होता है या इसका राउंड जो है गोलाई जो जिसे बताते हैं वो इसने बताया चौबीस एम एम, यानी इससे थोड़ा सा बड़ा होगा।
तो वो बिका था बहत्तर हजार में। तो दोस्तों अभी वो हमें नंबर दे देंगे, उनके बाद हम कांटेक्ट करेंगे और आपको भी बता देंगे कि वो कॉइन्स उनका किस प्रकार सेल हुआ था और क्या वास्तव में उनका कॉइन्स सेल हुआ है। लेकिन मुझे कुछ ऐसा लग रहा है दोस्तों कि उनको पता है रोहित भाई वो वीडियो शूट करेंगे तो वो हो सकता है, अभी मैं कंफर्म नहीं कह सकता, हो सकता है कि वो सोच रहे हैं कि नंबर हमारे डाल देंगे और उनके लोग हमारे पास कांटेक्ट करेंगे और चार सौ निन्यानवे रुपये हमें दे देंगे। तो दोस्तों चार सौ निन्यानवे रुपये वाला मैं फिर से बता रहा हूं, पैसे जहां पे मांगे जाते हैं, चाहे मांगे एक रुपया, वो सब लोग फ्रॉड होते हैं। क्या पता उनका ये मकसद होगा कि रोहित भाई हमें, हम रोहित भाई को इस प्रकार से बताएंगे और रोहित भाई अपने लोगों को बताएंगे तो लोग वहां के कांटेक्ट करेंगे हमसे, तो हम चा-, पाँच सौ निन्यानवे के हिसाब से अच्छा खासा पेमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी आपको मैं फिर से बता रहा हूं, आपको रजिस्ट्रेशन शुल्क किसी को नहीं देना है, बस देना ही नहीं है, चाहे सौ रुपये ले, दो सौ ले, दस ले, पांच ले, कुछ भी नहीं देना। तो दोस्तों अभी इनका ट्राई करेंगे और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और नंबर अगर ये सही निकला तो आपको थंबनेल या डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे, तो कांटेक्ट कर लेना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, राम राम दोस्तों। साथ ही जो काफी सारे रियल बायर है जो ओल्ड कॉइन्स वगैरह कलेक्शन करने के लिए इधर उधर भटक रहे, उनके लिए मैं बता देना चाहता हूं, ये जो एप्लीकेशन सामने नजर आ रही है quikr, quikr पे जाके आप ओल्ड कॉइन सर्च करोगे तो वहां पे काफी सारे ओल्ड कॉइन्स है, उनमें से आपके कलेक्शन में जिस कॉइन्स की कमी है वो कॉइन्स भरपूर मात्रा में मिल जाएगा, तो आप वहां से ऑनलाइन भी ले सकते हो।